नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। 28 मार्च को 80 साल बाद दिखेगा फाल्गुन पूर्णिमा का चांद, चार राशियों की लगेगी लॉटरी। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आपको हम बताना चाहेंगे कि 28 मार्च 2021 को 80 साल बाद दिखने वाला है माघ पूर्णिमा का एक बेहद ही खूबसूरत चांद, जो कि कुछ राशि वाले जातकों के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक रहने वाला है। हिंदू कैलेंडर के अनुसार हर साल फाल्गुन पूर्णिमा की रात्रि को होलिका दहन किया जाता है और इस बार यह फाल्गुन पूर्णिमा 28 मार्च 2021 को पड़ रही है, दिन रविवार है। और होलिका दहन का त्यौहार इस बार 29 मार्च दिन सोमवार को मनाया जाएगा। बता दें कि इससे एक दिन पूर्व रात्रि में होलिका दहन होगा, जिसमें सभी नकारात्मकता नष्ट हो जाएंगी और सकारात्मकता ऊर्जा चारों ओर फैल जाएंगी। इसके पश्चात मांगलिक कार्य भी प्रारंभ हो जाएंगे। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 28 मार्च 2021 दिन रविवार को फाल्गुन मास की पूर्णिमा तिथि का प्रारंभ सुबह तीन बजकर सत्ताईस मिनट पर होगा और इसका समापन 29 मार्च की दोपहर बारह बजकर सत्रह मिनट पर होगा। दोस्तों, बता दें कि इस दिन होलिका दहन करने के लिए शुभ मुहूर्त का कुल दो घंटे तेईस मिनट तक रहेगा। इस समय इस काल के भीतर लोगों को अपने चौक चौराहे के भीतर होलिका दहन का दहन करना उत्तम होगा। होलिका दहन के लिए 28 मार्च दिन रविवार को शाम छह बजकर बत्तीस मिनट से लेकर आ रात्रि आठ बजकर यानी कि पचपन मिनट तक शुभ मुहूर्त रहेगा और इस मुहूर्त में होलिका दहन करना श्रेष्ठ माना जाएगा। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस बार फाल्गुन पूर्णिमा के दिन यानी कि होलिका दहन के दिन एक बड़ा ही शुभ संयोग बनने जा रहा है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस दिन ध्रुव नाम का योग, सर्वार्थ सिद्ध योग, अमृत सिद्ध योग और गज केसरी योग राजयोग बन रहा है। और दोस्तों, यह चारों ही संयोग बहुत ही ज़्यादा शुभ माने जाते हैं। और दोस्तों, इसी के साथ इस दिन 80 सालों के बाद यानी कि इस रात को निकलने वाला चांद, 80 सालों बाद इस रात को निकलने वाला चांद यानी कि चंद्रमा अन्य पूर्णिमाओं की तुलना में यह चांद अधिक चमत्कार और बड़ा देखने को मिलेगा। इसकी चमक और पूर्णिमा जो अन्य पूर्णिमा होती है उन पूर्णिमाओं के यानी से ज़्यादा कहीं देखने को मिलेगा। लगभग यानी कि 20% ज़्यादा और 25% ज़्यादा चमक वाला लगेगा और काफ़ी ज़्यादा सुर्ख होगा। इसीलिए खगोलीय विज्ञान की माने तो इस सुपर ब्लू मून के नाम से भी इसे जाना जाता है। बता दें कि यह साल का दूसरा सुपर ब्लू मून होगा। दोस्तों, इस दिन सुपर ब्लू मून का होना, सर्वार्थ सिद्ध योग का होना, अमृत सिद्ध योग, गज केसरी योग और ध्रुव नाम का योग बनना, फाल्गुन पूर्णिमा और होलिका दहन के शुभ संयोग का बनना, यह सारे ही संयोग एक बड़ा महासंयोग और दुर्लभ संयोग इस दिन बना रहे हैं, जो कि कुछ राशि वाले जातकों की किस्मत अब बदलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, इन राशि वालों के ऊपर माता लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु जी की असीम कृपा दृष्टि अब बनने वाली है। तो आखिर ये राशियाँ कौन कौन सी है, भाग्यशाली राशियाँ, इन्हें क्या लाभ होगा, चलिए आपको हम बता देते हैं इस वीडियो में। तो दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक देखें और वीडियो को लाइक शेयर अवश्य कर दें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब इन राशि वालों के ऊपर माता लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु जी की अपार कृपा दृष्टि बनी रहेगी और इनको अपने जीवन में कामयाबी मिलने वाली है। कई सारे योग अब बन रहे हैं। इन दुर्लभ और शुभ संयोगों के कारण इन चार राशि वाले जातकों की किस्मत अब संवरने वाली है। बता दें कि इन लोगों की आर्थिक संकट में अब छुटकारा प्राप्त होगा। आप लोगों को इस दौरान निश्चित तौर पर सफलता अवश्य प्राप्त होगी। जीवन में धन धान्य वृद्धि करते नजर आएंगे, जीवन में आगे बढ़ते जाएंगे। इन राशि वाले जातकों के जीवन में एक नई चमक, एक नई कामयाबी शुरू हो जाएगी। बिजनेस व्यापार में अच्छा खासा मुनाफा प्राप्त करेंगे और करियर में बड़ी उपलब्धि हासिल करेंगे। इन राशि वाले जातकों के ऊपर माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा दृष्टि बन रही है। भगवान विष्णु जी भी अपनी कृपा दृष्टि इन राशि वाले जातकों के ऊपर बरसा रहे हैं, जिसके कारण इनके जीवन में चली आ रही तमाम बाधाएं, परेशानियां अब खत्म होने वाली है। बता दें दोस्तों कि कई सौ वर्षों के बाद ऐसा शुभ संयोग बन रहा है। चूंकि ध्रुव नाम का योग कई सौ वर्षों के बाद बना है, तो वहीं इतने सारे ग्रह जैसे कि इस समय कन्या राशि में चंद्रमा का होना और मकर राशि में शनि और गुरु का नीच भंग राजयोग बनाना, तो दोस्तों वहीं मीन राशि में सूर्य और शुक्र का एक साथ युति करना, चूंकि शुक्र उच्च के होकर बैठे हैं तो वहीं अंगारक योग राहु और यहाँ पर मंगल देव वृषभ राशि में बना रहे हैं, केतु वृश्चिक राशि में बैठे हुए हैं, जिसके चलते बहुत ही ज़्यादा लाभदायक स्थितियां बन रही है, जिसके कारण इन चार राशि वाले जातकों की किस्मत अब संवारने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए आइए अब जान लेते हैं कि आखिर ये चार राशियां कौन-कौन सी है जिनकी हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। दोस्तों, सबसे पहली और खुश नसीब जो राशि आती है दोस्तों, वो है दोस्तों कन्या राशि। बता दें कन्या राशि के जातकों के लिए कि आने वाला समय आपके लिए बहुत ही खूबसूरत रहने वाला है। माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी की असीम कृपा आपके ऊपर बनने वाली है। यह पूर्णिमा आपके लिए कई तरह के लाभ लेकर आई है। रुका हुआ सारा काम बनेगा तो पेंडिंग काम भी आपका बनता हुआ नजर आएगा। नौकरी पेशा वाले जातकों के लिए बहुत अच्छे लाभ की स्थिति बने रहेगी। सैलरी में वृद्धि के साथ साथ आपके पदोन्नत के रूप में बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। जीवन में तरक्की करते हुए आगे बढ़ते नजर आएंगे। जीवन में कई उपलब्धियां हासिल होंगी। व्यापार बिजनेस में अच्छा खासा तेजी देखने को मिलेगा। तो दोस्तों अगली जो राशि आती है दोस्तों वो है दोस्तों यहाँ पर वृषभ राशि। बताना चाहेंगे वृषभ राशि के जातकों की आपके जीवन में छप्पड़ फाड़ के धन संपदा आने वाला है। इस पूर्णिमा के बाद आपको एक नई खुशखबरी मिलेगी। संतान की समस्याएं दूर होंगी और आपके वैवाहिक जीवन में खुशनुमा माहौल देखने को मिलेगा।
आपका घर परिवार में खुशियों का वातावरण देखने को मिलेगा। घर परिवार के सदस्यों के साथ एक मिलजुल कर होकर रहने का अवसर प्राप्त होगा। तो वहीं आपके अविवाहित जातक जो आपके घर में सिंगल है, उनके विवाह तय हो सकते हैं। अगली जो राशि, तीसरी राशि आती है दोस्तों, वो है मिथुन राशि। बताना चाहेंगे मिथुन राशि के जातकों की आपके जीवन में नई खुशखबरी मिलने वाली है। जीवन में तरक्की करते हुए आगे बढ़ने वाले हैं। आपको अनेक प्रकार की खुशखबरी मिलेगी। बिज़नेस व्यापार में तेज़ी देखने को मिलेगी। लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट से अच्छा खासा मुनाफा प्राप्त होगा, यानी कि लॉटरी लगने की ज़्यादा चांसेस है। साथ ही साथ इसमें ज़मीन प्रॉपर्टी से अच्छा खासा मुनाफा प्राप्त करते नजर आएँगे और करियर में उच्च पद के योग बन रहे हैं, प्रमोशन के योग बनेंगे और सैलरी में वृद्धि के रूप में बनेगी। अगली यानी चौथी जो राशि आती है दोस्तों, वो है यहाँ पर मीन राशि। मीन राशि वाली जातकों को बताना चाहेंगे कि बहुत ही अच्छे सुख पलों को महसूस करेंगे। लव पार्टनर के साथ घूमने फिरने का यानी मौका मिलेगा। कुछ गिफ्ट या उपहार देते नजर आएँगे। आपके प्रेम जीवन में मधुरता रहेगी। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा। सामाजिक गतिविधियों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे। समाज में आपका प्रेम बढ़ेगा और आप सामाजिक कार्यों की गतिविधियों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते नजर आएँगे। साथ ही साथ लोन के लिए आवेदन दिया तो लोन मंजूर होता हुआ दिखाई देगा। स्टूडेंट के लिए कामयाबी से भरा रहेगा। प्रतियोगी परीक्षा किसी इंटरव्यू की तैयारी में जुटे हुए तो अच्छे अंक हासिल कर पाएँगे। सेहत में सुधार देखने को मिलेगा। सेहत संबंधी परेशानियाँ दूर होंगे। दोस्तों, इन चार राशि वाले जातकों के लिए इस पूर्णिमा के बाद का समय काफ़ी ज़्यादा लकी रहने वाला है। इन चार राशि वाले जातकों की अब किस्मत संवरने वाली है। इनके जीवन में सारे दुख कष्ट अब दूर होने वाले हैं। तो दोस्तों, ये चार राशियाँ हैं जो कि इनको 28 मार्च के बाद बेहद ही अच्छा शुभ अवसर मिलने वाला है। दोस्तों, कई दशकों बाद ऐसा शुभ संयोग बन रहा है। तो दोस्तों, कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय शनिदेव अवश्य लिखें और जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करें। नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और उसे शेयर करिए। जय।